हाय फ्रेंड्स, मैं हूँ Shaheen Syed, welcome to my channel. आज हम बनाएंगे सिर्फ दो चीज़ों से kurkuri til ki papdi. ये बनाना बहुत ही आसान है, कुछ टिप्स आपने फॉलो करने हैं तो इससे ये बहुत परफेक्ट बन के तैयार होगी, ज़रूर ट्राई करिएगा। तो चलिए आसान सी रेसिपी है, शुरू करते हैं til papdi या तिल पट्टी। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर बेलन और चकला लिया है। इसके ऊपर आपने बहुत अच्छे से घी लगा लेना है। घी लगाने से टेस्ट एनहांस होकर ही आता है। घी लगा के इसको आपने साइड में रख देना है। यहाँ पर मैंने एक पैन चढ़ा दिया है गैस पर और एक छोटी बाटी मैंने तिल इस्तेमाल करी है। तिल को आपने अच्छे से मीडियम फ्लेम करके भून लेना है। जैसे जैसे ये सिकेगा तो इसमें से छिटकने की आवाज़ आने लगेगी। तो बस सिर्फ दो से तीन मिनट ही इसको आपने भून लेना है और फिर हम इसको एक प्लेट पर निकाल लेंगे। बहुत ज़्यादा ब्राउन बिल्कुल भी नहीं करना है, वरना ये कड़वा लगने लगता है। अब इसी पैन के अंदर मैंने चीनी ऐड करी है। जितना आपने तिल लिया था उतनी ही चीनी लेनी है। इसको अच्छे से स्प्रेड कर ले पूरे पैन पर ताकि हीट अच्छे से लग जाए। गैस का फ्लेम ऑन कर ले और जैसे ही ये मेल्ट हो जाए तो सबसे पहले गैस का फ्लेम आपने स्लो कर लेना है। स्लो करके इसको अच्छे से चलाते रहें जब तक पूरी चीनी मेल्ट नहीं हो जाती है। अगर आप स्लो नहीं करेंगे ना तो फिर ये जल जाएगा। साइड से चीनी मेल्ट होते के साथ लो कर ले फ्लेम और इसको तब तक कुक कर ले जब तक ये इस तरह से कैरमल तैयार नहीं हो जाता है। अब हम इसके अंदर भुना हुआ तिल ऐड कर लेंगे। इसको आपने अच्छे से मिक्स कर लेना है। गैस का फ्लेम मैंने ऑफ़ कर लिया है क्योंकि कैरमल ऑलरेडी तैयार हो गया है, इसको और ज़्यादा कुक करने की ज़रूरत नहीं है। बस कैरमल के साथ हमने ये भुना हुआ तिल जो है ये अच्छे से मिक्स कर लेना है। जब ये बहुत अच्छे से मिक्स हो जाता है तो फिर हमने इसको ट्रांसफ़र कर लेना है घी लगाए हुए चकले के ऊपर। ये बहुत जल्दी हार्ड हो जाता है, इसीलिए जितना हो सके इसको निकाल के जल्दी से ऐड कर लें चकले के ऊपर। इस तरह से नाइफ़ से स्क्रेप कर लें अगर ये इस तरह से स्पून पे लग गया हो तो। और फिर उसको आपने थोड़ा सा शेप दे देना है ताकि बेलने में आसानी हो आपको। हर तरफ से बेल लें उसको, बहुत दबाते हुए नहीं बेलना है वरना ये चिपकने लगता है बेलन के ऊपर। धीरे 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 बेल लें। ये देखिए अगर ये चिपक रहा है तो थोड़ा सा आपने छुरी से उसको स्क्रेप करके निकाल लेना है, फिर धीरे धीरे बेल लें। जैसे जैसे ये टाइट होने लगेगा ना तो फिर आपको बेलने में थोड़ा सा दिक्कत आने वाली है क्योंकि ये टाइट हो जाता है और फिर ये बिलता नहीं है ठीक से। तो बस ये पूरी तरह से जब हमने इसको बेल लिया है तो इसको हमने इस तरह से नाइफ से स्क्रेप करके निकाल लेना है। ये देखिए क्योंकि हमने नीचे घी लगाया था तो ये बहुत अच्छे से निकल गया है। बस थोड़ा सा इसको हार्ड होने देना है आपने और फिर जैसे चाहें आप इसकी छोटे छोटे टुकड़े कर लें। आप चाहें तो चिक्की के शेप में भी कट कर सकते हैं, बट ये पापड़ी हमने बनाई थी ये थोड़ी सी पतली होती है, चिक्की से भी थोड़ी पतली होती है। बस इसको थोड़ा ठंडा कर लें और फिर स्टोर कर लें। ज़रूर ट्राई करिएगा। लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। फिर मिलती हूँ एक और नई रेसिपी के साथ, तब तक इजाज़त चाहती हूँ। Thank you so much for watching my video. Take good care. Bye.